गाइस कॉल करके अब आपको कोई भी परेशान नहीं कर सकता। दरअसल दोस्तों, अनजान नंबर से कॉल आने पर अब आपको कॉलर का यानी कि कॉल करने वाले का आपको नाम दिखाई देगा, ओरिजिनल नाम जो कि उसने केवाईसी करते वक्त यानी कि सिम खरीदते वक्त जो केवाईसी की थी, यानी उसने अपना डॉक्यूमेंट जो दिया था, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट दिया था, उसमें जो भी नाम मेंशन है वही नाम आपको कॉल आने पर आपको दिखाई देगा। और ये सुविधा दोस्तों टेलीकॉम कंपनी द्वारा मुंबई के अंदर और हरियाणा के अंदर शुरू कर चुकी है, उसका ट्रायल हो चुका है और पूरे देश के अंदर 15 जुलाई को ये सुविधा चालू कर दी जाएगी, यानी कि शुरू कर दी जाएगी। दरअसल दोस्तों जो क्राइम रेट है वो बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, यानी कि फ्रॉड कॉल, spamcall बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं, उसी वजह से साइबर क्राइम बढ़ रहा है। उसी वजह से दोस्तों क्या है कि जो उसी वजह से दोस्तों टीआरएआई के दबाव से ये जो सुविधा है सीएनपी यानी कि कॉलर नेम प्रेजेंटेशन वाली जो सुविधा है पूरे देश में लागू कर दी जाएगी 15 जुलाई से, जिससे कम से कम क्राइम रेट हो, साइबर क्राइम कम से कम हो। तो अब तक जो भी आप अदर एप्लीकेशन यूज करते हो नाम जानने के लिए सामने वाले का ओरिजिनल नाम, वो भी आपको नहीं पता चलता। लेकिन अब क्या होगा दोस्तों, आपको ओरिजिनल नाम दिखाई देगा उसका जो कि उसने केवाईसी करते वक्त दिया था, यानी कि कोई भी फ्रॉड हो नहीं सकता। अगर आपको कोई फ्रॉड करेगा, आपको फ्रॉड कॉल करेगा, झूठा कॉल करेगा, यानी कोई spamcall है, आपको छलने के लिए कोई कॉल करेगा, तो उसका नाम दिखाई दे जाएगा, उसका लोकेशन दिखाई दे जाएगा, कहां से उसने कॉल किया है, सारी डिटेल दिखाई दे जाएगी। तो दोस्तों आपको ये सुविधा गवर्नमेंट की कैसी लगी? क्या ये सुविधा पहले शुरू नहीं हो जानी चाहिए थी? तो दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना और एक वीडियो पर लाइक जरूर करना और इसी तरह की टेक रिलेटेड वीडियो देखने के लिए आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर सकते हो।